नेक्स्ट क्वेश्चन है, बीस प्रतिशत तथा पंद्रह प्रतिशत के क्रमिक छूट देने पर एक वस्तु का विक्रय मूल्य तीन हजार साठ हो जाता है, तो वस्तु का अंकित मूल्य क्या है? देखिए दो क्रमिक जो, अ, क्या है डिस्काउंट दिए गए हैं, डिस्काउंट डी वन कितना है बीस प्रतिशत, इसको ए मान लीजिए, और बी किसको मानोगे दूसरे डिस्काउंट को पंद्रह प्रतिशत, ठीक है ना। इन दोनों के इक्विवेलेंट एक डिस्काउंट का फॉर्मूला कैसे निकालोगे, माइनस का बीस माइनस का पंद्रह, ठीक है, फिर दोनों माइनस किया तो यहाँ प्लस में हो जाएगा, तो बीस गुना पंद्रह ये फॉर्मूला होता है, राइट। तो बीस पंजे सौ, पाँच तीय पंद्रह, तीन, तो बीस और पंद्रह पैंतीस और तीन पॉजिटिव का है तो बत्तीस आ जाएगा, ठीक है ना। तो जो इक्विवेलेंट जो इन दोनों, ए, डिस्काउंट के एक डिस्काउंट कितना आ गया बत्तीस प्रतिशत, राइट। अब डिस्काउंट बत्तीस प्रतिशत है, मान लीजिए मार्क प्राइस, जो कि हमें मार्क प्राइस निकालना है, मार्क प्राइस कितना है सौ यूनिट है, उस पर डिस्काउंट कितना मिला बत्तीस प्रतिशत, ठीक है। तो सेलिंग प्राइस कितना होगा सिक्सटी एट परसेंट, मतलब सिक्सटी एट यूनिट, ठीक है ना। सौ यूनिट में बत्तीस प्रतिशत कितना होता है बत्तीस ही होता है, सौ में से बत्तीस की छूट मिल गई तो अड़सठ यूनिट क्या आया सेलिंग प्राइस, बट एक्चुअल में विक्रय मूल्य यानी सेलिंग प्राइस कितना दिया हुआ है तीन हज़ार साठ रुपये। एक यूनिट की वैल्यू क्या आई, एक यूनिट की वैल्यू आ गई तीन हज़ार साठ के डिवाइड में अड़सठ, कैंसिल कीजिए पैंतालीस रुपये। तो एक यूनिट की वैल्यू पैंतालीस रुपये है, ठीक है। तो हमें अंकित मूल्य निकालना है, अंकित मूल्य मतलब सौ यूनिट है, तो सौ यूनिट की वैल्यू कितनी आएगी सौ गुना पैंतालीस यानी पैंतालीस सौ रुपये, ठीक है। तो ऑप्शन जो सी है वो सही आंसर है, राइट। तो ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर है।